हारा हारा महादेव हारती है जनता पार्टी के राष्टी अध्यक्षा जिनके देतरुतों में भार्टी जनता पार्टी के करोडों कायर करताओं ने जी जान से इस चुनाव अभियान को चलाया वैसे भाई स्री अमीद भाई शाह यहां के लोग प्रिय मुखमंत्री योगी जी प्रदेश के अध्यक्षा महेंद्रनाज जी और कासी के सभी स्रेष्ट बंदु जन बंदु भगिनी लोगन के प्रणाम बाद मैं भी भारती जनता पार्टी का कारकरता होने के नाते पार्टी और कारकरता अब बैठिये अब बैठिये पार्टी और कारकरता जो आदेश करते हैं उसका पानन करने का मैं बर्षक प्रयास करता हूँ एक मास पुर्व जब पटीस तारिकों में यहां था जिस आन, बान, शान के साथ काशी ने एक विश्व रूप दिखाया था और वो सिरफ काशी को प्रभावित करने वाला नहीं था सिरफ उत्तर प्रदेश को प्रभावित करने वाला नहीं था उसने औरे हिंदुस्तान को प्रभावित किया हिंदुस्तान का कोई कौन ऐसा नहीं होगा जो काशी के गलियों में काशी के मार्ग पर काशी का मिजाज जिस प्रकार से प्रगट हो रहा था उसे जब देज के हर कौने में मददाता देख रहा था कोई कार करता ऐसे जो काशी काशी के आए उनसे कलेक कर लीजे किसे को काम दे दीजे कलेक कर लीजे बाद में मुझे पहुचा दीजे कुछ लोगों का हत में कुछ काशी है मुझे पहुचा दीजे कि बाद में बाद में बाद में मैं ले लूँगा आपको संतोस हो गया कारकर्टा का संतोस यही हमारा जीवन मंत्र है और जब 25 शाम को और 26 में यहां के प्रबुद्ध जनों से कारकर्टाओं से मुझे बात्चित करने का आउसर मिला था और आप समने मुझे आदेश दिया था कि एक महने तक आप कासी में प्रबेश नहीं कर सकते हैं देश ने भले मुझे प्रधान मंत्री बनाया हो लेकिन आपके लिए मैं कार करता हूं और मेरे लिए मेरे लिए आपका आदेश सर आँखों पर रहा 18-19 जब पोलिंग परचार अभ्यान समाब तो हो चुका था 18-19 का समय था 19 को मद्दान होना था मेरे मन में भी था कि चलो बले कोई काम नहीं है लेकिन चले जाए काशी लेकिन फुर्याद आता था यार आपके तो आदेश दिया है एंट्री नहीं देंगे तो क्या होगा तो फिर मैंने सोचा चलो ये बाबा नहीं तो कोई और बाबा शायद ही कोई उमिदवार चुनाव में और चुनाव के नतीजों के समय इतना निश्चिंत होता है जितना की मैं था और निश्चिंतता का कारण मोदी नहीं था निश्चिंता का कारण आप सब का परिश्चिंत था कासी वास्चिंत का विश्चिंत था जब नतीजा आए तब निश्चिंत था मत्दान हो रहा था तब निश्चिंत था और इसलिए बड़े मौच के साथ केजारनाथ में बाबा के चरणों में जाके बैठ चुका था काशी ने जो एने काशी तो अभिनाशी है और जो ने मुझे दिया है जो शक्ति मुझे दी है यह अपने आप में शायदी ऐसा सौफागे मिलना बहुत मुश्किल होता है अप ऐसे कई लोग है कितने कारकम किये मुझे जानकारी मिलती थी कि क्या क्या कारकम चल रहे हैं किसने प्रकार से यहां एक प्रकार से चुनाव को लोकोट्सव बढ़ा दिया गया है देश के लिए भी और पूरे चुनाव अभियान में बहुत एक मात्रा में मैं कह सकता हूं कि तू-तू मेमे का तत्व बहुत कम था अपनत्व का माहोल जादा था इस चुनाव में अलग अलग दलों के जो साथी मैदान में थे इस चुनाव में जो निर्दलिय साथी मैदान में थे मैं उनका भी आभार वेक्षे करता हूं कि उन्होंने भी अपने तरीके से काशिम की गरीमा के अनुकूल इस चुनाव को अभियान को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया है बे भी अभिनंदन के अधिकारी है और इसलिए मैं सार्वजनिक रूप से जो अन्य उमीदवार थे उनका भी रदैस से धन्यवाद करना चाहूंगा चुनाव में प्रशासन को भहुत कठिनाईया रहती हैं बहुत परिश्रम रहता है देशवर का मीडिया वर्ल्ड भी यहां आता था तो स्थानिये मीडिया के लोगों से भरों से वह चलते से एक प्रकार के उनको भी काशी का रिपोर्टिंग करना और देशवर से आए हुए मीडिया को समालना ये अपने आप कर रहे थे मैं इस मीडिया जगत के सभी साथियों का भी रदय इससे बहुत बहुत आभिजन्दन करना चाहता हूँ इस चुनाओं में जब कारिकरताओं के साथ मेरा मिलना हुआ था तो उस दिन मैंने कहा था कि यहाँ पर साइन नामांकन तो एक नरेंद्र मोदी का हुआ होगा लेकिन यह चुनाओं हर घर का नरेंद्र मोदी लड़ेगा हर गली का नरेंद्र मोदी लड़ेगा और आपने एक प्रकार से अपने भीतर की शक्तियां एक प्रकार से नरेंद्र मोदी के रूप में ही आपने इसको अपने अंदर समाहित कर दिया और आप सम्प नरेंद्र मोदी बन गए और इस पूरे चुनाव अभ्यान को आपने चलाया आम तोर पर जब इस प्रकार का चुनाव होता है तो थोड़ा मन में अब क्या है भाई जीतने ही वाले हैं लेकिन मैं कासी के संगठन से जुड़े हुए लोकों का कासी के हर छोटे मुटे कायर करता का और कासी के हर समर्शक का इस बात के लिए आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने इस चुनाव को जय और पराजय के तराजु से नहीं तोला मैं समझता हूं हिदुस्तान के लोक तंत्री ये बहुत बड़ी घटना है जय और पराजय के तराजु से नहीं तोला उन्होंने चुनाव को एक लोक शिष्षा का परव माना लोग संपर्क का प्रवर्माना लोग संग्रह का प्रवर्माना लोग समर्पन का प्रवर्माना और कोई कमीनर है जाए किसी मद्दाता को ये न लगे कि कोई मेरे पास तो आया नहीं था किसे ने तो मुझे कहा नहीं था मोदी हमें पसंद है लेकिन भाई क्या बात है इतना बड़ा आउसर है आपने मुझे याद भी नहीं किया हर घर गहे हर मद्दाता को मिले 40-45 डिगरी टेंपरिचर में गहे और गर्मा गर्मी नहीं थी चुनाओं के माहोल को गर्म करना भी एक अपने आपने कसोटी होती है ताकि मद्दाताओं का उस्सा भड़े इन सभी कसोटियों से आप पार उत्रे हैं और डिस्सिंग्शन मार्क के साथ पार उत्रे हैं इसलिए आप बढ़ाई के पास रहें सारे देश में और सोशल मीडिया में यहां की बेटियों ने जो स्कूटी निकाली इसकी बड़ी चरता है और उसने एक मैसेजिंग किया कि स्कूटी पर बैट करके हमारी बेटियों ने पूरे कांसी को अपने सर पे ले लिया था भांती भांती के कारक्राम समाज कर रहा था और कभी कभी तो हम जाकर के सिर्फ देखते थे वाह कैसा चल था लेकिन कर रही थी जनता जनार्दन जनता जनार्दन का उत्साव था कोई कारण नहीं था कि आज तो मुझे ऐसे ही उतर करके बाबा के चर्णों में जाना था और फिर आप सबके माध्यम से काशी का और उत्रपदेश का अभिनंदन करना था लेकिन उसके बावजित विजिस्प्रकार से पूरे रास्ते भर लोग अपने आशिरवात दे रहे थे यह भी अपने आप में एक अनोखान हो था और इसलिए मैं आप सबका रदे से अभिनंदन करता हूँ आज मैं भले काशी से बोल रहा हूँ लेकिन पूरा उत्तरपदेश अनेक अनेक अभिनंदन का अधिकारी है आज उत्तरपदेश आज उत्तरपदेश देश की राजनीती को दिशा दे रहा है आज उत्तरपदेश स्वस्थ लोग तंत्र की नीव को और मजबूत कर रहा है उत्तरपदेश ने सत्तर में लोग तंत्र के लिए सारी दिवारे तोड़ करके लोग तंत्र के प्रति अपने निष्ठा बता करके देश को एक दिशा दी थी ताकत दी थी लेकिन दोजार चौदा हो दोजार सत्रा हो दोजार उन्नीस हो ये हैट्रिक शोटी नहीं है जी ये ततकानिन किये गए इन दिनने नहीं है उत्तर प्रदेश के गाउं गरीब परिवार का ब्यक्ति भी भारत के उजवल भविश की दिशा क्या हो सकती है इसके विशे में सोचता भी है और उसी की दिशा में चलता भी है और देश को चलने के लिए प्रेदित भी करता है उत्तर प्रदेश के ये 14, 17 और 19 इन तीन चुनाओं के योगदान को भारत की राजनीती, भारत की समाजनीती, भारत की मद्दात्या दिया ववस्ताएं किस प्रकार से बदल ला रही है इसका एक अध्भूत दिराट रूप के दर्शन कराए है और तीन तीन चुनाओं के बाद भी अगर पोलिटिकल पंडित की आँखे खुलती नहीं है तीन तीन चुनाओं के बाउजित भी पोलिटिकल पंडितों के कान पर आवाज नहीं पहुंचती है तो इसका मटलब है कि उनके विचार उनके सोच उनके तर्क कान बाहिय हो चुके हैं वो बीसवी सदी के लिए है इकीसवी सदी के लिए नहीं है पचास पचास पेश का जिनका मायोडेटा बनता होगा प्रोफाइल बनता होगा इतनी डिग्रियां होगी इतने पेपर लिखे होंगे न जाने क्या क्या कुछ हुआ होगा लेकिन उनकी तुलना में जमीन से जुड़ा हुआ एक गरीब आदमी उसकी समझ सक्ति कहीं काना उची होती है बहुत दिर्जदर्ष्टी को और हम उसी के प्रती सद्धा रखते हुए उसी के प्रती समर्प्रान भाव रखते हुए और उसी के सहारे उसी की शक्ति के भरव से राष्ट की राजनीती में एक नई व्यवस्था को विख्षित करने का प्रयास कर रहे है चुनाओ परड़ाम बहुत एक गणीत होता है जिसको 200 वोट मिले हैं और दूसरे को 201 मिला है तो विजेता तो 201 वाला होने वाला है दोसरे वाला नहीं होने वाला है परणाम का अधार तो गणीत समझ सकता हूँ मैं विश्वी सदी के चुनाओं के हिसाब किताब भी गणीत और अंक गणीत के अधायरे में चले होंगे लेकिन चाहे वो 2014 हो 2017 हो या 2019 हो देश के राजनीति के विश्वे सकों को मानना होगा कि एरिथमेटिक के आगे भी केमिस्ट्री होती है गुणा भाग का हिसाब किताब के परे भी एक केमिस्ट्री होती है देश में समाज सक्ति की जो कमिस्ट्री है आदर्सो और संकल्पों की जो केमिस्ट्री है यह कभी कभी सारे गुणा भाग सारे अंक गनीत को निरस्ट कर देती है पराजित कर देती है और इस बार अंक गनीत को केमिस्ट्री ने पराजित किया है और इस अर्थ में यह जुनाव अपने आप में देश और दुनिया को पोलिटिकल पंडितों को कुछ लोगों की गिसी पीटी कैसे थे और वोही दाइरे में फिट करकर के एक परसेप्शन बनाने की कोशिश करते रहते हैं और यह माना गया है कि पोलिटिक सिखे अबाउट अब परसेप्शन यह माना गया है लेकिन और हम वो लोग है जो हम जैसे हैं वैसे दुनिया हमें देख न ले इसलिए 90 परसंट से अधिक तांकते जो पिछले 15-70 साल में एस्टाब्लीश हो चुकी है भे दो काम करती रहती है किसी भी हालत में हमारे विश्वे में सही परसेप्शन न बने किसी भी हालत में न बने इसके लिए जो भी जूट का सहारा लेना पड़े लेना पड़े और दूसरा एक है जैसे परसेप्शन सही न पहुँचे तो दूसरा है हो सके उतने तरक कुतर करके परसेप्शन को बरबाद किया जाए बिगाणा जाए एक ऐसा भयानक परसेप्शन बना दिया जाए कि लोग पास खड़े रहने से डर जाए यह सब्तर साल तक चला है पंडीतों की यह थेरी होगी एक ही पोलिटिक्स है बाउर दे परसेप्शन लेकिन उन पंडीतों को दुबाना सोचना पड़ेगा कि दो चीज़ ऐसी होती है जो परसेप्शन को तबाह करने के लाग कोशिश करने वालों को भी गंदा और बुरा परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश करने वालों के लिए भी उसको परास करके आगे बढ़ने की ताकत होती है और वो है वो दो चीज़े एक है पारदर्शिता और दूसरा है परिश्रम पारदर्शिता प्लस परिश्रम लोग कितने ही अपनी ताकत लगाले परसेप्शन बनाने की उसको परास्त करने का सामर्थ रखती है और आज हिंदुस्तान ने उसको स्विकार की आहस्ते करके दिखाया है और इसलिए हमारे लिए भी पारदर्शिता और परिश्रम का कोई अल्टरनेट नहीं है क्योंकि हमें इस प्रकार की नेगिटिविटी के बीच पॉजिटिविटी को लेकर के जाना है और निरन पर जाना है अविरत जाना है क्योंकि देश उससी से आगे बढ़ने वाला है और उसको हमने किया है साथियों हम लोगों को लगता है सफलता है सरकार और संगठन इन दोनों के बीच में तानवे पर्फेक्ट सिनरजी ये बहुत बड़ी ताकत रखती है आप देखते होंगे कि भारती जनता पार्टी ने सफलता पुर्वक इसको साकार किया है राज्यों में इतनी सरकारे हों केंदर में सरकार हों लेकिन पार्टी और संगठन सरकार और संगठन दोनों के बीच में सिनरजी सरकार नीती बनाती है नीती पर चलती है संगठन रन नीती बनाता है नीती और रन नीती इसकी सिनरजी सरकार और संगठन के काम की सिनरजी का एक प्रतिवीम होती है और जिस प्रतिवम का आज हम सफल उसका लाब देश को मिल रहा है उसी प्रकार से हमें जानते हैं कि सरकार का काम है कार्य करना और इसलिए एक तरफ सरकार का कार्य हो और उसमें जब कार्य करता जुड़ जाता है कार्य प्लस कार्य करता वो एक ऐसी ताकत है जो करिश्मा करती है ये जो करिश्मा दिख रहा है वो कार्य का भी है और कार्य के साथ कार्य करता का भी है दोनों में से एक होने से होना नहीं है करिश्मा और इसलिए वर्क एंड वर्कर क्रियर्स वंडर और इसलिए वर्क और वर्कर ये वंडर की बहुत बड़ी सबसे उद्धिपक कैटलिक एजेंट है जो आज हम कर रहे हैं सरकार ने काम किया सौचाले बनाए घर बनाए गैस पहुँचाया बिजली पहुँचाई लेकिन ये कार्य करता है जिसने विश्वास पैदा किया कि अभी तो ये शुरुवात है जिसे नहीं मिला है उसे मिलने वाला है और जिसे मिला है वो उपकार नहीं उसके हक का मिला है ये जो वर्क एंड वर्कर वाला जो सिनर्जी है जो बंडर करता है वो आज हर बात में हम देख पाते हैं और इसलिए मैं समझता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी एक प्रकार से दो संकटों से हम गुज्रे हैं और लगातार हमें जेलना पड़ता है जैसे दो शक्ती हैं नीती और रिती जैसे दो शक्ती हैं नीती और रन्निती जैसे दो शक्ती हैं पार्दर्शिता और परिश्व जैसे दो शक्ती हैं बर्क एंड वर्कर वैसे ही दो संकट भी हमने जेले हैं और वो दो संकट है चाहे केरल लीजिए आखश्वीर ले लीजिए चाहे बंगाल ले लीजिए आतिपुरा ले लीजिए ये चीज़ें अख़बारों में नहीं छपती हैं मिडिया में नहीं दिखती हैं कुछ लोगों की सिलेक्टिव संबेदन सिल्टा सिलेक्टिव मानोता बाद इन सत्य को नकारता है लेकिन हमारे सैंकडो कारेकरताओं ने शहादत मोल ली है उनकी हत्याएं हुई है उनको सिरफ राजरितिक विचारधारा के कारण मौत के घाट उतार दिया गया है जब त्रिकुरा में चुनाव चल रहा था फांसी पे लटका दिये जाते थे हमारे कारेकरताओं बंगाल में आज भी हत्याओं का दौर बंद दुख नहीं रहा है कश्मीर में हमारे लोगों ने जान की बाजी लगाई है केरल में हमें मौत के घाट उतार दिया जाता है शाहिन हिंदुस्तान में कोई एक राजनीजिक डल इतनी व्यापक्त प्रकार से हिंसा का शिकार हुआ है और उसके मुल में एक जो नेरेटीव हेट्रेट का नेरेटीव लगातार बनाया गया है उसी का परणाम है कि हिंसा को एक प्रकार से मान्यता दी गई है यह हमारे सामने बहुत बड़ा संकट है दूसरा हमारे सामने संकट है बबासा बाम्बेर कार मात्मा गांदी जैसे महापुरुषों ने सारवजनिक जीवन में छुआ छूट को समाज जीवन में छूआ छूट को सामाजिक बबस्ता में छूआ छूट को खत्म करने के लिए अपनी जिन की खपा दी लेकिन दुर्भाग्य से हमारे देश में राजनितिक छुवा छूत दिनों दिन बढ़ती चली जा रही है भारतिये जनता पार्टी के कारकरताओं की लगातार हिंसा होना मार देना क्या तै होना और दूसरी तरब भाजपा का नाम लेते ही अंटचबिलिटी चुवो मर्द अड़ो मर्द तो बड़े खतरनाग है हम इतने सालों से सत्ता प्याये हैं हम विभाजन कारी बनुपतिक नहीं है जो लोग अपने आपको एकता का ठेकेधार बनाते हैं उन्होंने सिरफ आंद्र का विभाजन किया आज भी वहाँ पर शांति का माहूल नहीं बन पाया है तेलंगना और आंद्र और हम वो लोग हैं जो एकता के मंत्र को ले करके चलते हैं हम उत्तपदेशव से उत्तराखन बना दे दिलों में आग नहीं लगने देते हैं हम विहार में से जारखन बना दे दिलों को चोट नहीं पहुँचाते हैं हम मर्द प्रदेश में से 36 गड़ बना दें प्यार में कोई कमी नहीं आने देते क्योंकि सबका साथ, सबका विकास ये मंत्र हमारी रखों में है हमारी जहन में है लेकिन उसके बावजूद भी एक ऐसा परसेप्शन क्रियेट किया गया है एक ऐसा परसेप्शन क्रियेट किया गया है कि जिसमें हमें आज भी अच्छूत मैं गुजरात का मुखे मंत्री था और गुजरात के टूरिजम प्रमोशन के लिए मैंने सीने जगत के लोगों के मदद मागी उन्होंने मदद की लेकिन सारी दुनिया उन पर टूर पड़ी आप और गुजरात गुजरात यहने ऐसा छूआ छूट का परसेप्शन बनाते चले हैं इस चुनोती भी हैं भारत के लोगतंद्र में इस प्रकार के वृत्ति वाले लोग हैं उनसे भी मैं आज काशी की पवित्र जर्ची से पुनर विश्चार कर नेगले आज प्रार्थना करना चाहता हूँ बहुत हो चुका बहुत हो चुका आओ दोस्तों आओ नए सीरे से सोचना शुरू करो कम्यां हम्बे भी होगी लेकिन हमारे हिरादे नेग है और दोस्तों लोग तंतर कोई कुछ भी कह दे आज हिंदुस्तान के राजनीतिक तक्त पर राजनीतिक कैनवास पर इमानदारी से रग रग में लोग तंतर को लेकर के जीने वाला कोई दल है तो भारती ये जनता पार्टी है हम सांशन में आते हैं तब भी हम सबसे ज़्यादा लोग तंतर की परवा करने वाले कलोग होते हैं कभी कभी तो और लोग जब सत्ता में आते हैं तो विपक्ष का नाम और निशान नहीं होता है हमें जब सत्ता मिलती है तो विपक्ष का अस्तित्व शुरू होता है क्योंकि लोकतंत्र ही हमारा स्पिरीट है आप त्रिपुरा देख लिए मैं देश के ये पुलिटिकल पंडितों से कहना चाहूं कर चुनोती देखर के कहना चाहता हूं कोई मुझे बताएं त्रिपुरा के अंदर 30 साल तक कॉम्मिनिस्टों के सरकार रही क्या वहां कोई विपक्ष था क्या हम विपक्ष की कोई आवाज थी क्या वहां विपक्ष को कभी सुना गया था क्या दिल्ली के मिडिया में विपक्ष के भी चर्था हुई थी कुछल दिज़ जा चुका था आज त्रिपुरा में हम सत्ता में आए अभी तो दो साल मुश्किल से होने जा रहा है आज वहां जांदार शांदार विपक्ष मौझूद है और उसकी आवाज सुनी जाती है ये लोक्तंत्र स्पिरिक है उसकी आवाज को तबच्च्च दी जाती है और देश सलाने के लिए ये अपने आप पे बहुत बड़ी बात होती है और जिम्मेवारी भी होती है वो के उपकार नहीं है और मैं मानता हूँ जो हमारे पूर्वर राष्पति बार बार कहते है पार्लामेंट का उप्योग चर्चा के लिए होना चाहिए चर्चा में आप भरपूर विरोग केजिए न लेकिन जब चर्चा के लिए मुद्दे नहीं होते है तरक नहीं होते है एक्सपोज होने जिका डर लगता है तो हो हल्ला करके के संसर को न चलने जेना ये सरलमार्ग बन जाता है हम विपक्ष की ताकत को स्विकार करकर के विपक्ष के ताकत तो तबज्जु देने वाले लोग तंत्र में विश्वास वर्षने वाले लोग हैं और जहां जहां हमें मोका मिला है वहां पर विपक्ष की आवाज संख्या भले कम होती हो जनता का विश्वास के काण उनकी संख्या कम हो जाती है वो उनकी जिम्मेवारी है जन्दा का विश्वास देते लेकिन सम्मिधान हमे जिम्मेवारी देता है कि एक भी क्यों नहों उसकी आवाज का महत्व होगा यह हमारी जहन में है दोस्तों एक और बात है हमारे देश के वलोग संत्रों को वोट बेंग की राजनीती ने कुछल दिया है और इसलिए जो भी निल्ने होते हैं चर्था होती है सब के बीच में आकर कि हिम्मत के साथ अपनी बात रखनी है तो ये वोट बेंग की राजनीती की दभाओं में हमारे देश पर को हिम्मत नहीं कर पाता है क्या इस देश के सामान ने बर्क के गरीब लोगों को अपने हक के लिए इतना इंतिजार करना पड़ा है कोई उनकी बात सुनने को त्यार नहीं था ऐसा तो नहीं था कि आवाज आ नहीं रही थी ऐसा तो नहीं था कि लोग रोज ब्रेक्स नहीं करते थे ऐसा भी नहीं था कि आंदोलन नहीं होते थे होता सब कुछ था लेकिन भोट बेंक की राजनीती के प्रभाव में ये करेंगे तो शायद कुछ खिसक जाए का तो यह हमारी निश्पक्ष सोच थी निश्पक्ष थो थी भोट बेंक की राजनीती से उपर उट करके सबका साथ सबका अविकास सबको अवसर और उसका कारण है कि हम सामान ये वर्ग के लिए दस प्रतिशत आरक्षन का फैसला कर अगर हम अगर हम बोट बेंक की राजनीती पर चलते तो शायद हम भी उसी में ढल जाते हम नहीं ढले देश के उजबल भवित्तन भविश के लिए जो आवशक है हम करेंगे आज भी मेरी तो सुचरा रहती गाओं में घर मिलेगा एक तरफ से लिसके अंदर से शुरू करो 21 लोग है इस बार 25 गर देने वाले हो पहले 25 को दे दो फिर 26 के दूसरा बज़ेट आए 26 से शुरू करो कौन जाती का है कौन विरादरी का है प्रदान से लेना देना है कुछ लेना देना नहीं है वो मेरे देश का नागरिक है उसको मिलना चाहिए मैं जानता हूं इन चीजों से मिलने वाले तो कभी लगता नहीं है वो वो स्थ ही मानता है यह तो नियम में मेरा नाम आया है उसमें वहजबवालों क्या किया मोदी निक्जार अधानी नेगेटिविटि हो सकती है नुक्सान हो सकता है लेकिन इस नुक्सान को जेल करके भी हमें देश में व्यवस्ताओं को सुचारूरूप विक्सिस करने की हिम्मत हमने दिखाई है साथियो हम वो लोग है जो भारत की महान विरासत को लेकर के गवरोग के साथ आगे बढ़ना चाहते है जो कान बाही है उसको छोड़ने वाले हम लोग है लेकिन जो सद्यों से खरा उत्रा है रुशियों ने, मुनियों ने, आचारियों ने, भगवन्तों ने मद्दूर ने, किसान ने, कामगार ने सिक्षत ने, वग्यानिक ने हजारों साल से देश की परंपरा को विश्चित किया है और उको शर्माती हो आने दो मुझे इसका गर्भव होता है जिनको शर्माती है, वो उनका प्रॉब्लम है हमें लगता है कि हमारे मापुरूसों ने दुनिया को बहुत कुछ दिया है और जिसकी विरासत भारत के पास है और इसलिए हम दो बातों को लेकर के चलने का प्रयास करते हैं एक इस महान विरासत को और दूसरा आदुनिक बीजन को हमें कल्चर को भी बरकनार रखना है और हमें करन्ट सिचुएशन को भी एड्रिस करना है योग हो आयुवेद हो रामायन सरकीट हो बुद्ति सरकीट हो भारत की महान विरासत है अयोध्या में दिवाली मनाना इतने साल तक किसने रोका था भाई कुम्ब के मेले का उपयोग देश की मर्यादाओं को चूर-चूर करने के लिए हुआ है इतने सालों तक एक ही प्रकार का परसेप्शन क्रिएट किया गया कुम्ब का मेला मतलब नागा साधून की जमाद उस परसेप्शन को बढ़ला जा सकता है और योगीजी के नेत्रुत में देशने बढ़ला है और उसका गवर्ण से उस्तर पदेश नहीं पूरे भारत का हुआ है 26 जनवरी को जब विजय चौक के अंदर परोड़ होती है और हमारे विजय पत पर टैबलो जाते हैं पहली बार एशिया के अंदर भगवान राम को किस-किस रुप में देखा जाता है उसका प्रगदी करान 26 जनवरी राज पर देश में देखा लेकिन इसके साथ हम वो लोग हैं जो अटल टिंकरिंग लैप भी बनाते हैं ताकि मेरी जो नई पीडी है आटवी दस्वी कठ्षा का बच्चा है जो अटल टिंकरिंग लैप से इनोवेशन पर सोचे नई अनुसंधान पर सोचे वैज्यानिक दर्श्चिकोंड से सोचे और भारत को 21 सजी में वैज्यानिक अधिश्थान पर ले जा इसके लिए भी हम उतनी ही ताकत लगाते हैं और इसलिए हम कल्चर का जितना महत्में देते हैं हम 21 सदी के वीजन को भी उतना ही प्रकटार के पुर्वा आगे बढ़ाने के पक्ष्प है हमारे देश में पूजा पांट में सवा रुपिय का महत्म है सब है लेकिन फिर भी भीम एप बना करके मोबाइल फॉन से डिजिटली डोनेश करने करें कि परमपना हम विक्सित कर रहे हैं चीजें जरूरे नहीं है कि पुराना सब तोड़ फोड़ करके ही नया बनाया जा सकता है लेकिन हमने उन चीजों को आगे लिया है हम 11 नमबर की अर्थ विवस्ता से शुरू की थी आतरा अच्छे नमबर पे पहुँच गए दुनिया में पांच नमबर पे दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं तीन पर पहुँचे लेकर पहले तीन में पहुचने के इरादे से काम कर रहे हैं आज मेरा दैस का नवजवान स्टार्ट अप को लेकर के विश्व में ताकत के उपा सकता है तो स्टार्ट अप को बल देकर के देश के नवजवान की ताकत से विश्व को अचम्वित करने के जिशा में हम आगे बढ़ना चाहते हैं और इसलिए हम उन चीजों को आगे बढ़ाना के लिए प्रत्यास कर रहे हैं जो लोग पर सेप्शन बनाते हैं उन्होंने हमेशा यह बनाया और जिस उनके लिए वो साय एक अकडेमिक डिसकेसन होगा लेकिन इस प्रकार की सोच से देश में दरार है पड़ती है उनको पता भी नहीं होता है कि उनकी यह सोच किस प्रकार से देश में दरार प्रदा करते थी है आज हिंदुस्तान का कोई छेतर ऐसा नहीं है जहां भारतिय जनता पार्टी के प्रतिनीदी चुनते हो या न चुनते हो लेकिन लगातार हमारा बोर्ट परसंटेज बढ़ रहा है केरल हो तमिल लाडू हो कश्मीर गाटी हो आज लग्दा से भी बीजेपी चुन करके आती है तो हम फिर भी ये पंडित लोग बैठेंगे हिंदी हार्ट लेंड की पार्टी करना तक मैं सबसे बड़ा दल फिर भी हम हिंदी हार्ट लेंगे गोवा में सालों से हम सरकार चला रहे हैं फिर भी हिंदी हार्ट ने पूरे नौर्थिस में वहां हिंदी भाषा समझना मुश्किल है फिर भी हम सरकार चलाते हैं आसाम में सरकार चलाते हैं हम लग्दात के अंदर चुनकर क्या आते हैं एक ऐसा प्रह्म प्यादा किया गया है हम एक कि सर्व समावेशक कि सर्व सपर्शी और सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए काम करने वाले भार्टी जनता पार्टी के हम लोग है भायो भेनो चुनाव जीतना एक काम है और लोग तंतर क्या है यह उस्सव आन बान शान के साथ हमने मनाया है लेकिन अब दोहजार बाईश बारत के अधादी के 75 साल अधिकार की चर्चाएं हमने बहुत कर ली है यह पांट साल कर्टव्य के बल पर हम चल सकते हैं और इस देश का नागरी का अगर अपने कर्टव्यों का पालन करें तो फिर किसी के अधिकारों का हनन होने वाला नहीं है यह देश मेरा है आज भी हमारे देश में मानसिक्ता बन गई आजादी का अंदोलन चला तो हम देश के लिए मर मिठते थे लेकिन आजाद होने के बाद स्कूल है तो हम आराम से कहते हैं तो सरकारी स्कूल है अस्पताल भई तो सरकारी अस्पताल है अरे भई वो सरकारी नहीं है वो तेरा है तुम उसके मालिक हो हमने ये भाव पैदा करना है जो भी सरकारी है वो भारत के हर नागरिक की मालिक की का है और उसको बढ़ाना उसकी ताकत देना उसकी रक्षा करना एक नागरिक के नाते हमारा कर्टब के है इस तो सरकारी स्कूल है भाई छोड़ो वहाँ तो कौन जाएगा ये सरकारी अस्पताल है पता नहीं कौन जाएगा जी नहीं हमीं मिलकर के सरकारी है वो हमारा है हम इसको ताक़ कैसे दे अपना स्कूटर तो हम इतना बढ़िया दिन में चार बार साफ करते हैं 20 साल पुराना हो कलर उखड गया हो फिर भी बराम गीजगर के चमक चमक करके निकलते हैं लेकिन सरकारी बस में बैठें और बगल में सीट खाली हो बातों करना वाला हो नहीं हो और नींद आती नहीं हो तो क्या करते हैं शीट पे उंगली डालते हैं यहां सब ने किया होगा और अंदर से दो पी रीच का जब तक गड़ा लेकर हैं हमको चेंड ही आता है भारत माता की जै बोले और फिर बनारसी पांद खा करके यह कौन से भारत माता की जै भई उसी मा को घंडा करें जिस मा का जैगारा करने के लिए हम संकट जिलते हैं कहने का तात्पर यह हैं कि देश मेरा है यह देश वासी मेरे है जिस स्पिरीट से आजहादी कांदोलन चला उसी स्पिरीट से आजहादी के 75 साल देश को नई उन्चाहियो पर ले जाने के लिए हम आगे बढ़ाए और काशी काशी करके दिखाएं साथ्यों आज चुनाओ की गहमा गहमी के बाद विजयों साथ का माहोलत देरी देरे ठंडा हो रहा है तब अपनों के बीच में आया हूँ ज्यान नगरी में आया हूँ महान विरासत की धर्ती पर आया हूँ और उसमें से जो भाव जगा उस भाव को मैंने आपके सामने प्रजेक्र गया है जब चुनाओ का काम चल रहा था उसकी समय इश्वर्ष जिनको हमने पदमसे दिया था वो सद्धे हिरालाल जी हमारे बीच नहीं रहे जिन्होंने संगीत साधना में बहुत बड़ा योगदान किया मैं आज जब उनके स्वरगवास के बाद पहली बार आया हूँ तो मैं आदर पुरवक उनको सरधान ली देता हूँ उनके परिवार जनों से तो मैंने बात्चित की थी लेकिन उन्होंने जो विरासत छोड़ी है उस विरासत के परती हम सब का गर्व बना रहे मैं फिर एक बार आपके पुर्शात के लिए आपके परिशन के लिए आपके समर्पन के लिए जी जान से जो महनत आपने की है आप सब को हाद जोड़ करके नमन करते हुए मैं रुजय इसे धन्यवाद करता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद सभी कांसरी के मत नाताओं का धन्यवाद फूरे उत्तर पॡ़ेश का धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद